जैसा कि हम सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश सरकार ने हाल ही में ऐलान किया था कि वो उत्तर प्रदेश के अंदर जितने भी गैर कानूनी मदरसे हैं उनका सर्वे कराएगी। उसके बाद अगर कोई भी ऐसी गतिविधि पाई गई तो उसके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। बाकी उत्तर प्रदेश के अंदर जो भी मदरसे हैं उन सभी को वो सरकार अपने अंदर लेना चाहती है। तो इस पर हमने लोगों से बात की कि लोगों की क्या राय है, क्या उत्तर प्रदेश का इस कदम जो है वो सही है। तो आइए जानते हैं कि लोगों ने इस पर क्या कुछ कहा। ये उत्तर प्रदेश जो सरकार है, जो भी सारे मदरसे हैं उनको गैरकानूनी जो हैं उनको कार्रवाई करिए, अगर उसमें गलत पाया गया तो उन्हें अपने प्रशासन जो है वो सरकार अपने अंदर लाना चाहती है। इस पर आपका क्या कहना है?
बिल्कुल सही स्टेप है ये और बहुत से मदरसे ऐसे हैं जहाँ धार्मिक कट्टरवाद फैलाने का काम हो रहा है और कहीं ना कहीं विदेशों से जुड़ी कई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो उनको फंडिंग भी करती है। अब कुछ फंडिंग का हिसाब है कि कुछ का तो हवाले के ज़रिए वहाँ पे हो रहा है। और अगर योगी जी अगर उन्होंने इसको आइडेंटिफाई किया है और सर, सरकारी एजेंसी जो भी सिक्योरिटी रिलेटेड एजेंसीज हैं उन्होंने आइडेंटिफाई किया कि यहाँ यही ये कमियाँ हैं, अब वहाँ सर्वे भी होगा। अगर सरकार इनको अपने अंदर ले अंडर लेती हैं तो एक शिक्षा का सुधार होगा। जो एक धार्मिक कट्टरवाद कहीं ना कहीं जो इनका सिलेबस में जो पढ़ाया जाता है उससे निजात पाकर लोग एजुकेशन जो साइंस की ओर या कुछ और अच्छे सब्जेक्ट्स की ओर बच्चे आगे आ सकते हैं। इवन कि अखिलेश यादव ने भी कहा था कि एक लैपटॉप होना चाहिए हर लड़कियों के हाथ में। तो आज मतलब ये जो स्टेप उठा रहे हैं ये मुस्लिम की भलाई के लिए ही है। हम हम अगर धार्मिक कट्टरवाद की तरफ बढ़ेंगे तो इससे देश का नुकसान ही है, देश का भी, राज्यों का भी और ओवरऑल हम सबका अपना पर्सनल नुकसान है। तो अगर ये इसमें कोई अगर बदलाव लाते हैं तो इसको अप्रिशिएट करना चाहिए जनता को और इन, इस, इस, इस निर्णय का सहयोग करना चाहिए।
सरकार चाहती है कि जितने भी गैर कानूनी मदरसे हैं उन पर कार्रवाई की जाए, सर्वे किया जाए, अगर वो उसमें गलत तरीके से कुछ पाया तो उन्हें प्रशासन अपने अंदर लाए। इस पर आपका क्या कहना है?
मैडम मेरे को बस इतना कहना है, आप JT News ऑनलाइन से हो, ठीक है, आपके पास प्रमाण है इस चीज़ का, आपसे कोई मांगेगा तो आप दे दोगे ना। उत्तर प्रदेश सरकार में योगी जी ने कहा है कि भाई जो मदरसे चल रहे हैं, हमें डाउट है कि विदेशी फंडिंग पे चल रहे हैं, तो आप ऐसा करो इसे ऑनलाइन कर दो और इनके जो रजिस्ट्रेशन है वो सब दिखा दो, अपनी कागजी कागजी कार्रवाई पूरी करो, नहीं तो जगह खाली करो। जो इलीगल चल रहे हैं 399 के आसपास लगभग अभी बंद कर दिए गए हैं और ये कार्रवाई जारी रहनी चाहिए। पाकिस्तान में तो 90% मदरसे ही आतंकवाद की जड़ है और जो कसाब मुंबई में हमला करने आया था आतंकवादी, सिर्फ तीस हज़ार रुपये के लिए उसने मुंबई आतंकी हमला किया था। तो मैडम मदरसे आतंकवादी की जड़ है, आतंकवाद की। कोई ऐसे ही किसी मदरसे को अलकायदा का ऑफिस नहीं बोलता। असम में 3 मदरसे बंद हुए हैं, उसे बोला गया है कि वो मदरसे नहीं थे, अलकायदा आतंकी संगठन के ऑफिस थे, कार्यालय थे, मैंने उन पे तालाबंदी करी है। ये हिमंता बिस्वा शर्मा ने कहा है और यही काम yogi Adityanath कर रहे हैं। तो ये स्वागत योग्य कार्य है क्योंकि देश की सुरक्षा सर्वोपरि होनी चाहिए। देश सुरक्षित है, हम सुरक्षित है, तभी ये देश आगे बढ़ेगा, नहीं तो असुरक्षा का भाव होएगा ना तो पहले की तरह अनाउंसमेंट होती रहेगी, किसी बैग को हाथ मत लगाओ फट जाएगा। गाड़ियों में हम पहले बसों में चलते थे ना मैडम, अपनी सीट के नीचे चेक कर लेना, बम तो नहीं रखा हुआ, बैग तो नहीं रखा हुआ। अब वो चीज़ें मोदी सरकार के आने के बाद बंद हो गई है। तो योगी जी उसको और एक लेवल आगे जाके कार्य कर रहे हैं। मदरसों में जब तक जांच नहीं होएगी, अच्छे लोग नहीं बैठेंगे, उनका एक अच्छा एजुकेशन सिस्टम नहीं होगा, तब तक सुधार नहीं हो सकता। इसमें एक बात मैं और जोड़ना चाहता हूँ, जो मुस्लिमों की तालीम होती है मदरसों में, जैसा कि मैंने सुना है परसों एक लड़का मिला मदरसा छाप, वो बंदा एक दायरे में सीमित था, उसका मानसिक विकास इतना भी नहीं था, वो देश देश के दस क्रांतिकारी बलिदानियों के नाम नहीं जानता था, वो मदरसे के बलिदानियों के नाम जानता था, मौलाना मौलवियों के जान, नाम जानता था, यहाँ तक कि पाकिस्तान के मुसलमानों के नाम ले रहा था। तो हमने उसे रोका, तो मैंने उन्हें कहा कि भाई तुम तुम्हारा जो एजुकेशन सिस्टम है ना, इसे अपग्रेड होना ज़रूरी है, आप मेन स्ट्रीम में आओ। जैसे मोदी जी कहते हैं ना, एक हाथ में कुरान और एक हाथ में कंप्यूटर, तो मोदी जी अपग्रेड करने की बात कर रहे हैं इन्हें। ये कुएं के मेंढक बने हुए हैं, और जो सनातन धर्म है और जो मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम है ये समुद्र है, तो इनको मेंढक से, ये कुएं से समुद्र में लाने की बात हो रही है। योगी जी का ये कार्य सराहनीय है और स्वागत योग्य है। मोदी जी को भी यही करना चाहिए, पूरे भारत के मदरसों पे जांच बैठानी चाहिए, जो इलीगल है उस पर ताला लगाए, उस ज़मीन पे एक अच्छा एजुकेशन सिस्टम बनाए, एक अच्छा एजुकेशनल इंस्टीट्यूट या स्कूल कॉलेज जो भी बनाए, और उन बच्चों को वहीं एडमिशन दे। हाँ, उनको उनकी धार्मिक तालीम भी दे, लेकिन उन्हें मैथमेटिक्स, साइंस और जो भी सब्जेक्ट है, फिजिक्स वगैरह एवरीथिंग उन्हें पढ़ाया जाना चाहिए, उन्हें भी अपग्रेड होने का मौका मिलना चाहिए। हमें कलाम की ज़रूरत है, कसाब की ज़रूरत नहीं है। मैं कलाम का समर्थन करता हूँ, कसाब का समर्थन नहीं करता, इसीलिए इलीगल मदरसों पे बैन लगना चाहिए।
प्रदेश की सरकार है जो भी गैर कानूनी मदरसे हैं उत्तर प्रदेश के अंदर उन पर कार्रवाई करने के लिए, मतलब उन पर सर्वे कराएगी, अगर वो गैर कानूनी है तो उन पर कार्रवाई होगी, उन्हें सरकार अपने अंदर लेना चाहती है। इस पर आपका क्या कहना है?
देखिए, ये जो योगी जी कर रहे हैं बहुत अच्छा कर रहे हैं। और इसी तरह से देखिए, मदरसा में क्या खाली क्या पढ़ाई थी, दीन की पढ़ाई होती थी। तो योगी जी चाहते हैं कि दीन के साथ साथ आप अगर कुरान को पढ़ रहे हैं तो आपके साथ में लैपटॉप भी काम करें, आप देश के विकास में भागीदारी दें और देश हमारा, उनका भी सहयोग चाहिए। जो लोग सहयोग नहीं करते, नमाज पढ़ के आते हैं और पत्थरबाजी करने लग जाते हैं, ये उनकी, उनको मॉडर्नाइज करने की और एक कदम है योगी जी का कि उनको मॉडर्न बनाया जाए। और अगर मदरसा में अच्छी शिक्षा और जिन लोगों को जो सुविधाएं नहीं मिल रही है, जैसे कि जल की है व्यवस्था नहीं हो रही है अच्छी तरह से, या स्वास्थ्य की व्यवस्था नहीं है, या वहाँ फंडिंग की कमी है, यहाँ टीचर्स की कमी है, वो सारी चीज़ें उन लोगों को भी प्रोवाइड की जाएँ जो इससे वंचित रह गए। तो कहने का मतलब ये है कि बहुत ही अच्छा है। देखिए, देश तभी आगे बढ़ेगा जब सब लोगों का सहयोग होगा। और अगर मैं बोलूं कि एक ही पक्ष सहयोग करता रहे, दूसरा उसको बर्बाद करता रहे, तो ऐसा नहीं चले। सबका साथ होगा तभी सबका विकास भी होगा और सबका विश्वास भी जरूरी है। तो विश्वास करना पड़ेगा। जो आदमी कुछ कर रहा है तो वो आपकी भलाई के लिए कर रहा है, ना कि अपने फ़ायदे के लिए कर रहा है, आपकी भलाई के लिए कर रहा है। पर क्या है, लोगों को इसके अंदर भी राजनीति दिखाई देती है। जैसे ओबीसी है, वो हमेशा हर चीज़ में राजनीति ढूंढते हैं कि ये राजनीति का मुद्दा बने किसी तरह से। अब ये एक बात बताइए, कोई भी चीज़ हो रही है तो देश के विकास के लिए करना चाह रहे हैं। भाई आपके लोग अगर बढ़ेंगे तभी तो वो प्रधानमंत्री बनेगा, मुख्यमंत्री बनेगा या देश के विकास में उसका सहयोग होगा। पर अगर वो दीनी तालीम में पढ़ता रहेगा कि मेरे सिवा कोई और है ही नहीं, एक धर्म विशेष की पढ़ाई करता रहेगा तो आगे कैसे बढ़ेगा? ना वो डॉक्टर बन सकता है, ना वो इंजीनियर बन सकता है, ना ही लॉयर बन सकता। कहाँ से बनेगा? क्योंकि उसकी सोच में तो परिवर्तन नहीं हुआ ना। वो खाली यही सोचता है कि बस खाली मेरे को अपने मज़हब से प्यार है, मैं मुल्ला मौलवी या मौलाना बन जाऊँगा, वहीं तक सीमित रह जाता है। जब वो उसकी सोच बढ़ेगी, सोच में परिवर्तन आएगा, मॉडर्न शिक्षा उसको मिलेगी, उसको साइंस की भी पढ़ाई मिलेगी, कॉमर्स की भी पढ़ाई मिलेगी, तो वो सीए भी बन सकता है, साइंटिस्ट भी बन सकता है, जैसे अब्दुल कलाम थे। तो कहने का मतलब ऐसे लोगों का आना या देश के विकास में उनकी भागीदारी होना बहुत ज़रूरी है।
तो आप बताइए, आपका क्या कहना है कि उत्तर प्रदेश की सरकार जो है वो गैर कानूनी मदरसों को कार्रवाई करेगी?
<clears throat> उत्तर प्रदेश की सरकार जो है सो जो भी कर रही है, फर्स्ट प्रेफरेंस तो माइनॉरिटी को देती है। जब जनता दरबार लगता है योगी जी के यहाँ तो पहला प्रेफरेंस माइनॉरिटी को, मुस्लिम कम्युनिटी को देते हैं। गोरखपुर के सारे लोग ही जानते हैं इस बात को। अच्छा, मदरसा को मॉडर्न बनाने में क्या दिक्कत है?
ये विपक्ष इसका विरोध कर रहा है कि आप एक ही समुदाय पे हमेशा हमला करते हैं, उस पर आपका क्या
कहाँ हमला किए हैं, कब हमला किए हैं? ये तो जिसको गोदी मीडिया कहते हैं, जिसको गोदी मीडिया कहते हैं, वो गोदी मीडिया नहीं है, वो सच्चाई बताता है। रवीश कुमार, अजीत अंजुम, इस सब का हिस्ट्री मैं जानता हूँ। जिस समय मोदी जी आए उसी समय से ही बड़ौदा में जाके, गुजरात में जाके पता लगा रहे हैं कहाँ विकास है, कहाँ विकास है। समझे? ये लोग गोदी मीडिया, गोदी मीडिया क्या है गोदी मीडिया? इन लोगों का दुकान बंद हो गया है, यही बात है। और मदरसे के लिए जो मॉडर्नाइजेशन हो रहा है बहुत अच्छा हो रहा है। मुस्लिम में पक्ष तो खुश हैं, कुछ मौलाना लोग को आपत्ति है।
एक ही समुदाय पे वार करना चाह रही हूँ इसके ज़रिए कि अगर ऐसा भी तो हो सकता था कार्रवाई की जरिए अपने अंदर लेने की क्या ज़रूरत है, मतलब सरकार के अंदर लेना का, उनको अगर अपग्रेड करना है तो आप वैसे भी अपग्रेड कर सकते हैं, गैर कानूनी अगर वो रहेंगे, लेकिन अपने अंदर लेना।
नहीं, देखिए, देश को सुरक्षित रखने के लिए एक कुछ तरीके होते हैं जहाँ पे किसी भी गवर्नमेंट को अगर वो सॉफ्ट तरीका अपनाएगी तो वो होना नहीं है, ठीक है। अगर आपको देश को, देश को मजबूत करना है तो जाहिर है कि आपको कड़क स्टेप लेने पड़ेंगे। अब सबसे पहला अच्छा काम किया क्या मोदी जी ने कि प्लानिंग कमीशन खत्म करके नीति आयोग लाए, ठीक है। नीति आयोग लाए, एफसीआरए फंडिंग बंद कर दिया उन्होंने। क्यों बंद किया? क्योंकि जितने भी जो मदरसे थे और जितने भी इलीगल सोशल एक्टिविटीज़ वाले थे, जो देशद्रोही लोग थे, उनका फंडिंग बाहर से एफसीआरए के थ्रू आया करता था।
ठीक है, वो एफसीआरए पे उन्होंने पूरा बैन लगा दिया कि भी पहले स्क्रूटिनी होगा, आरबीआई से होगा, आईबी से होगा, उसके बाद जाके वो पैसा कहाँ जा रहा है, उसका ट्रेल क्या है, वो उनको सबको पता चला। इसकी वजह से जितने भी ये मदरसे थे उसमें सारा पैसा बाहर से ही आया करता था, क्योंकि यहाँ लोकल फंडिंग तो उनके पास उतना वो रेज नहीं कर पा रहे, इसलिए बाहर से जो इस्लामिक कंट्री है, जो कट्टर कंट्री है, उनकी फंडिंग फोर्ड फाउंडेशन फोर्ड फाउंडेशन के थ्रू से और दूसरे काफ़ी जो एसोसिएशन ऐसे थे जो मतलब एफसीआरए फंडिंग इंडिया में लैंड कर रहे थे, उनके थ्रू हो रहा था। तो सबसे बढ़िया चीज़ है कि अगर गवर्नमेंट ये कर रही है देश की सुरक्षा के लिए तो मोस्ट वेलकम है। सरकार मदरसों के खिलाफ नहीं है, ठीक है, सब जानती है। हाँ, अगर आप मदरसों में पढ़ाएं, अपना धर्म पढ़ाएं, बिल्कुल पढ़ाएं, लेकिन उनको देशभक्त बनाए, देशद्रोही ना बनाए। क्योंकि यहाँ पे जितने भी आतंकवादी हमले हुए हैं उसमें ये कहा गया है कि भाई आईबी की रिपोर्ट है कि भाई ये आदमी यहाँ से गुजरात के या तो साउथ के किसी भी हिस्से से पाकिस्तान गया, आईएसआई की ट्रेनिंग लेके आया, फिर यहाँ पे उसने आतंकवादी हमला किया, तो जाहिर है कि उसको फंडिंग यहाँ से मिली होगी बाहर जाने के लिए। ये प्रूफ होता है कि नहीं, ये आम जनता को भी पता होना चाहिए। जबकि गवर्नमेंट अभी हमारी जो कर रही है वो फिर भी उतना कंट्रोल नहीं कर पाई जितना मैं कहूँगा कि, लेकिन इस पर सख्ती और बरतनी चाहिए गवर्नमेंट को कि कोई देश के साथ गद्दारी करने की सोच कैसे सकता है कि जब इस देश में पैदा हुआ, इस देश का अन्न खा रहा है, यहाँ पे पड़ा हुआ है, ठीक है, उनके पुरखे यहाँ पे पड़े और वो पाकिस्तान जिंदाबाद बोलेगा तो आपको कैसा लगेगा? मुझे तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। दूसरी बात ये कहना चाहूँगा कि जब तक मोदी जी हैं देश हमारा सुरक्षित है, जब तक योगी जी हैं देश हमारा सुरक्षित है, और बाकी लोगों के जिस देशभक्त हैं हमारा देश सुरक्षित है। जिस दिन गद्दारों के हाथ में सरकार गई, देश खत्म।
भी लोगों ने ज़्यादातर कहा कि इसको राजनीतिक मोड़ ना दिया जाए, ये एक सर्वे है जो कि उत्तर प्रदेश के लिए अच्छा है। कोई भी ऐसी आतंकवादी गतिविधियां जो होती हैं वो अक्सर मदरसों से निकलती हैं, तो ये अच्छा कदम योगी सरकार के द्वारा उठा उठाया गया है। ज़्यादातर लोगों की मिली-जुली राय थी। बाकी खबरों के लिए जुड़े रहे हमारे चैनल JT News के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।